आज संगठन की बेठा कोई नगर अद्ध्यक जी उसमें क्या चर्चा हुई और क्या डिसीजन हुए संगठन की जो बेठा कोई थी उसमें विशेस रूप से इस बात पे विचार विमर्श हुआ कि इंडोर शेहर में लागडाउन बढ़ेगा जिस हिसाब का इंडोर शेहर का वातावरेंट दिख रहा है और पांता दिन दस दिन इसे बढ़ाना पड़ेगा तो जब बढ़ाने का निर्णाय प्रशाशन शाशन लेगा तो आम लोगों को तकलिफ नहीं हूँ हाम लोगों को ज़रूरत का सब सामान मिल जाए और आम आदमी उसे स्वीकार कर ले यह छोटी छोटी बातों कर हमने पाटी में बेट के चिंता की और हमने इस बात पर विशायर किया कि लोगों के पास कि मनी की कमी है नगत पैसा नहीं है शब्दियों की व्योस्ता हो गई आगे समय में पूर्ट की व्योस्ता हो जाए इन सब के साथ जो छोटी छोटी घरे दू आइटम है जैसे शेविंग क्रीम है तूट पेष्ट है ब्रेड है बिस्कूट है इस तरह की चीजों की भी शु में हुई और यही सब बाते हमने जिलादी श्मोदय से अभी जो अधिकारियों के साथ बेठक थी इसमें रखे और जिला प्रशासन ने कहा है कि हम इन सब बातों को जोड़ के और लोगों को ज्यादा ज्यादा रहात मिले और इस लाख आउट को है इस बंदी को लोग सहर स सुविकार करें और अगर आट दस दिन और भड़ अपनने इसे बढ़ा लिया तो हम केरोना की चेन को तोर देंगे अभी जो रिपोर्ट है आ रही है पेले के बनीज़ बात सो में से दस नो आठ के आसपार आ रही है यह सो में से दो तीन के आ जाए तो अपन अपनी जीत को समझेंगे कि अपन जीत गए अपने प्रशाशन की और शाशन की और लोगों का सहोग तो हमने इसे पार पाड़ लिया लेकिन आने वाले समय में जब तक दुनिया भर में इसके वेक्सीन दवाई पे प्रयोक चल रहे तो आने वाले दो चार छे महीने जब तक यह नहीं बन सुरक्षा है यह इसका इलाजी है तो इस पर लोगों की जाग रूपता के लिए कोकेशन शोशल मीडिया के माधियं से रेडियो के माधियं से प्रशार के माधियं से प्रशाशन लोगों में अविर्नेस पीदा करें इंदोर शहर सफ़ाई में लोगों ने सुविकार किया दूसरा क्या एसा कुछ डिसीजन हुआ कि जैसे लागडाउन में कुछ किरानों की दुकाने आउट साइड में खोलने का निर्णे कुछ हुआ इस प्रकार से किरानों की दुकान की सप्लाई की चेन को बढ़ा लाग और किसानों को दूसकी वेवस्ता हो जाए उनका दूसरे दूसरी चीजों तक किरानों की दुकान को पहुचा लाग दूसरा जैसे सुपर कॉरिडोर हो गया बाइपास हो गया इस तरफ कहीं कोई केस नहीं है और अब मां 30-35 दिन अब आप लॉकडाउन को हो चुके हैं तो उस तरफ खोलने के बारे में कुछ इसा शासन ने अभी अभी इस विशे पर कोई चर्चा नहीं मतलब कोई विचार नहीं कि कहीं खोला जाए तो अगर वहां पर भगदर मची या वहां भीड़ी घट्री हो गई तो यह इतनी मेहनत की है वो सब जीरों पर आ जाएगी तो इसलिए वैसा कोई अभी प्लान नी बढ़ा है मतलब दिन पर दिन को और रहेगा ऐसा लग रहा है